जी हालो स्टुडेंट्स अपा पर्मूटेशन अंड कम्बिनेशन ते 27 नंबर लेसन ते पहुंच गे ठीक है जी तो कई सोच देऊंगे किते कता के जाना कोई नहीं थी कती ते खतम होजेगा तो डिकॉल इस तो ज्यादा दूर नहीं जानता है तो डिकॉल बट क्वेशन ओह D.C की कि पर्मूटेशन अगली क्लास ती पर बिल्टी थी तपांडेशन है ठीक है अगर प्लस तो चो जो सो नंबर तुसी देखो तो पास भी इस चेप्टर दी किनी इंपॉर्ट है ठीक है तो क्वेश्चन कह रहा है कि अन्द हाओ मैनी बार्ट कैन भी फॉर्म लेटर्स टेकन एटाइम आउट ऑफ दा वर्ड मैथेमेटिक्स ठीक है जी मैथेमेटिक एक दो तीन चार पांच छे साथ अठ नो दस 11 11 टो टोटल ले जी जी दे वीच दो मैथ हैं दो एए दो टी एं फिर एच है फिर ए है फिर आई है फिर आई है फिरसी है कोई सीरियल दाचा करनेगा एच है तो टीक है ओन फॉर लेटर वर्ड लेना है तो डिकॉल ठीक है जी four letter word लेना है तो डिकू ता-केस भान रखो इसने कांडिशन नहीं है तो डिकॉल भी केस ओंत, उसे किसम लेना है, जी मैं कहता है टू अलाइक za टू अलाइक ओफ ओफ एञाज ओफ काइंड स्वान ठीक है केस तू आलाइक ओफ वूनकाइंड टू एलाइक सेलिक्ट करने two एद दे चूज करने दो एदा दे यां दो एदा दे जाए दत upwards अदे इस तरहां थे LAD醉ष करतां कि दिखोय का है आधा दू ऐट अधिन, isto już दो चक्णे ने दिविश्चो जो तुसी एक उठाने हो ता दो पेर चक्के जानते हैं तो यह दा मरला तुसी उठाओगे थ्री सी टू क्योंकि यह तीन नेट उठा ठीक हो गया चीश्चो अगे पीछे केसिस दा पुई चक्करने भी दूसी कि धा लेने टू लाइक ओफ बन काइड हा क्या ठीक है तिन पेर सीगे तिन चो दो उठा ले बस अगर तिन चो दो उठा ले तो होन कुछ बचया नहीं गा तो पास होन सिर्फ अरेजमेंट रहे यह ता सेलेक्शन होई है न कि अरेजमेंट चार फिक्टोरियल अरेंज करने ने दो अलाइक ओफ दिस नेक्स्ट काइंड सो थ्री सी टू हो जेगा जी जाता है इसनों पर जॉल का लिए तिन आजेगा एचाओ भी आजेगा एचार आजेगा जी तो यह ठारा आजेगा इनेफेक्टिव विच भी ऐसे तरह आया सी ठीक है जी सो हो गया जी अगला केस ले लिए अपन और डिकोल टू अनग काइंड हो गया जी तो लिए टू डिस्टिंग्ट ले लिए तो मतलब टू अलाइक ले लिया केस टू अपन ले लिया तू अलाइक और टू डिफ्रेंट देखो चार नमबर जूज करने ने तुसी एदाने जूज कर लो आ टाइप है जेडी M-M-A-A या A-A-M-M-T-T या T-D-A-A जेडी टाइप है इस टाइप नो बेलोंग करता है तो आलाइक ओफ वान काइड तो आलाइक ओफ वान काइड टू डिफरेंट एक इस तरह दी टाइप है इस तरह दी टाइप है M-M-H-E ठीक है या M-M मैं तो जम्जान नहीं लिख रहे हैं I-C मैं लगा दो इक काइड दे हो सकते हैं टाइप समझा रहे हैं वाँ पेपर तूसी नहीं लिखना है ठीक है जी किते कसमान बादो अगला कट देवे सेजड़ सिर्फ टाइप पकण डि टू-ाओर जिड़ा हाँ सेम काईड उंच दो सेम काइंड दे हो गे तब कपी गलो तो ड Combat सो पेज मेन नहीं वार हमाना है थर फार्वजी अगर तो डिकोल दिडा है तो अलाइक अन टूवार डिफ्रेंट है न घूट होगी थोटी selection को पून आ गया औहो चार विक्टोरियल ना अरेंज होगे जी ओथ पाद repetition repetition शिर्फ 2 दी होई है बाखी इक ना लिक विक्टोरिय और बात बात तो यह तेन्य रहे ज़ाना जी सात चे नीचे आजेगा इत्ये चोभी आजेगा इत्ये दू आजेगा तो एनौ अप्रतिं ते कात दिये जी नौ अप्रां को आजा अश्य अचाल सीधाई कर लीफे ना मतलब 12 मिंद देश्किंट्रीशन दाला के दासना कुणा कर दो जो चोड़ी चकर अलबात है निगी ठीक हो गया जी स्वेवी हो गया जी उस तो बाद आपा क्या करना है तो बाद आर फोर डिस्टिंक्ट लेटर्स ठीक है तीसरा केस है जीड़ा तो अटिकोल आल फोर सानिक्ट लेटर्स में डिस्टिंक्ट लेटर्स अपने कोल ट्यूटल आठ ने जी आठ विच्चो चाड लेलो चार अरेंज भी करने ने आ ना पूलना न्यॉम कायिन्हों तूसे वोना कर लोगे ठीक है अठ बरद सात चेंवा चार तिन दो इक चार दूनी आठ है काड़त तिन दूदी छे सतर आ गया ठीक है जिस सतर गुणा चौबी करते नहीं तो ठीक हो गया जी सो एक आरला ना चीज तो डिया गी उस तो बाद आपा सारिया पसिबिल्टीज नो एड कर ले ना तो टोटल नंबर ओफ वेस के निया जाड़ गी है तो डिकुल तो एथे लेख देना जी टोटल नंबर ओफ वेस पहले केस्ट किने सेलेक्ट ओएसी अठारा दूजे केस्ट किने सेलेक्ट ओएसी के तो टिकुल अठारा साथ सोच पंजा ते सोला सो असी ठीक है जी एस आरिया ना दुसी आड कर लेना चौवी सो चुरण जा जाजेगा करके ख्याल लखना एक क्वेश्चन नेक्स लेक्चर छोड कराऊंगा बस उस तो बाद तुसे एक्सपर्ट हो जोगे मैं लगदानी कोई प्राब्लम है गिया तो टिकुल सो अगला क्वेश्चन रेलेटिवली वेरी इजी क्वेश्चन की है अपा देखिया जी तो ट्कुल कैना हाओ मैनी दिफ्रेंट वर्ड इच कंटेनिंग ठीक है जी इच कंटेनिंग टू वर्वल्स ठीक है जी दो वर्वल एंड थ्री कॉंसोनेंट कैन बी फॉर्म्ड पर देकरने दो तो अगर ता हमेनी स्लेक्शन पॉसिबल होंता ता अथे तक क्वेश्चन हो जाना से गा थेक है अथे यह ज़ेड़ा है तो टेक हाओ मैनी डिफ्रेंट वर्ड इच कंटेनिंग टू वर्वल्स ठीक है जी दो वर्वल होने चाहिए जाए ने तो टेकोल ठी भी कॉंसोनेंट होने चाहिए ने तो ठीक है जी ते जेड़ा है गया तो डिको लो ता हूं एच बहुता लंबा चोड़ा चक करनी आप अरेंजमेंट जरूर करना अरेंजमेंट मीज मेर पास टोटल पांज सीगे ते पांज नो रेंज भी करना सो एनी कोड़ा काल रहना तो थिखोंगया जी तो एक क्वाइट इज्टा थाख क्वषण है घुए तो अगला पुक्ष्ण थोड़ा जा डिफिकल्ट है उसनों समझना था अप्षिए को सर्कुलर पर्मुटेशन है और ईक्चे से थे सर्कुलर पर्मुटेशन आला लेक्चर नहीं देखे उन्हों वै जी तर डिसाइड़ ओवे ना वे आप अंदरा ये ते बेने आप फिर कोई सेलेक्शन दी दिक्कत नेगी हुन सेलेक्शन भी है ते रेंजमेंट भी है तो बिजनस्मेन होस्ट एडिनर इककी गेस्ट ने ओदे को हेविंग टू राउंड टेबल्स ने ठीक है जी पंदरा ते छे परसन उटसने अडजस्ट करने ने ते इन हाव मैनी वेज ही कैन अरेंज कैस सब तो मेन चीज जेड़ी तुसी इस क्वेशन दे विच ख्याल रखनी है ओ है गया कि देर आर टू राउंड टेबल्स जदो त्यान नल देखना राउंड ठीक है जी सो देखो जी की करना है गया तो अपाने जदो आपनोंने कह तकी 15 गेस्ट बठावनेना नंकों केड़े पंद्रा बठावनेन एथे च्छे बठावनें मेनू एय नहीं बठा तो सब तो पहला सेलेक्शन हो एकी सो सेलेक्शन होएकी इन्टू फेर जिड़ा होएगा arrangement होएगा select and then arrange select इक्की बंदियां चो मैं 15 अपनी मर्जी दे select कर ले इक्की चो मैं 15 सेलेक्ट कर ले होगे जी इक्की चो बंदरा सेलेक्ट कर ले अन्य दरी के वणे होगे तो उस तो बाद किन्ने बाच किन्ने गए 6 और 6 दे 6 अगली पार्टली सेलेक्ट होगे होगे जी और ये 15 बंदे round table ते रेंज करने ने तब 15-1 फेक्टोरियल आज 6 बंदे round table ते रेंज करने चे एक्सो एक्की सी पंदरा गुणा छे सी छे गुणा चौदा फेक्टोरियल गुणा पांच विक्टोरियल गुणा अपस्ट करना जे बहुत वड़ी रखम होवे तैमें विछड़ देता चाहता ता हम भी कोई दिक्कता लिवाल नहीं है तो अटिकोल तो एस अधा अंसर आ है तो उन्हों समझ आ गया होगा कोई लंबी छोड़ी सलेक्ट पूरी कंबिनेशन पर्मूटेशन चिक फार्मूला लिको सलेक्ट एंड देन अरेंज जे तो नों लगया उन्हें अरेंजमेंट बुच्छा गया ठीक है नहीं कल्ला सलेक्ट थी कम खत्म होजेगा ठीक है ज जड़ा इंग्लिश लेटर है करदा मेरे पास से ड़ा है कि फाइब वोवल्स ने हुंदे भी फाइब इने ते कॉंसोनेंट से एक की कॉंसोनेंट तुन ने हाव मैनी वर्ड्स विद टू डिफरेंट ववल्स एंड टू डिफरेंट कॉंस और तो पांच बिच्छों वर्ड नी बनिया क्योंकि अन्व ह particuli ने दिते हैं गी हाओ मैनी इंग्लिश आल्फवड देखें घंड हो मैनीं नैंकल उल्फवड फॉहवल्स यृहाव मैनी वर्ड्स क्लेंट डिफरेंट वोवल्स डो डिफरेंट कॉंसोनेंट सो दो ववाल होने चाही तै कर लिजिस ल तो क्वैदी लंपी चोडी गलबात है निकीजी बड़े अराम नहीं है तो ठीक है तुसी बहुत इजी सिर्फ इक टॉपिक रहागे वह भी सारीयां कतबं बिच नहीं है तो ठीक है पर क्योंकि अपाइश करना इनफ्यूचर जड़ा है तो ठीक है तो फिर चाहिदा है मैंनी वर्ड्स विद और विदाउट मीनिंग इच विद टू ववल्स एंड थ्री कॉंसोनेंट पिछला बाला कुश्चन ही रपीट हो गया थ्री ववल टू कॉंसोनेंट है बट लेने डॉर्टर चुआ है बस इनना का ख्याल करना है हाँ सुजे डॉर्टर करिये एच तो इनन का फाइब कोंसोनेंट से नहीं हुआ फिंडーー एक वाजल थ्री कोंसोनेंट सेख्यागी ह Dabei lift होगे तष्य फाइब कनवे तो फेर घेल कुछ भी नहीं करना है खाए लो टूसले डिशी विच्च रहाए नहीं है तो哇॥ Informationen आपा-फाइव लले। वी आपाइव लेले। फैभ वी स्फीनियों कि ने चाहिए दो ठीक है जि तिन वी दू चाहिए देने여 पांच विच्व भी दो चाहिए देने तो ठीक है जी उस तो बाद जड़ा है गाए अखरता बाणना ने चाहता के ना अरेंजमेंट ना होया तो अरेंजमेंट किन ने चाहिए था यह तो ठीक है हाओ मैनी वर्ड्ज थ्री कॉंसोनेंट है उरे तिन लोग है सो फाइफ विक्टोरियल दा कि यह वाली आप्शन आजेगी तो ठीक है जी सो एनना लंबा चोड़ा चक करनेगा सो एग्जेक्टली सिमिलर है जदो तुसी इस क्वेश्चन ती गाल करते सेगे तह एदे वेचे सिर्फ होने क्या है पूरी इंग्लिश दे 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 ते उसने क्या दो डिफ्रेंट वावल जें ते दो कॉंसोनेंट दो डिफ्रेंट वावल ते दो डिफ्रेंट कॉंसोनेंट सेलेक्ट करने तो सेलेक्ट करन तो बाद इननों चार फेक्टोरियल नाल अरेंज करता इस वार वर्ड डोटर दे देता ते डोटर वीच्चों दो वावल पांच कॉंसोनेंट ने ते दो वाइगा है ख किने हौ मनेनी डिफरेंड रै क्वने डिफरेंट प्रोडक्ट्स भरेण ऑन्य निहों है प्रोडक्ट्स इस प्रोडक्ट्स में गुंहें की तेन धुना फाइने फैन पंद्राइंग फिलाप आरा पॉस्चन ता नहीं है क्योंकि प्रोड़क्ट उल्टा उल्टा करके से मांस देंदी इंगलिश ते अल्फाबेट बदल जानते हों तेने उना पन के हाउ मैंनी डिफरेंट प्रोड़क्ट्स आर पॉसिबल तर जी तुसी त्या नल देखों तो डिखोल हाउ मैंनी माइश तिन दी ग्यारा नलवा एं में हो चानता है ना ठीक है अगली बारी 5 दी थी चाटão हो सक्स tant से अगली बारी कि आ सकते शाति टीचेप्राईव कि पांच दीच्टी ग्यारा प्रोडक्ट आफ टू नंबर्ज अगर मैं टू नंबर्ज इप्रोड़sover लैंग पॉसेबल वेज हैan product नहीं और प्रोड़क्ट ने ऑएगा पॉसेबल वेज प्रोड़क्ट आफ टू नंबर्ज था 4 3106 ब्रोड़ो जानिया और गडि alm मैं लिख चुका माई तो कंबिनेशन दा केसे तेन गुणा पांच लिखे पांच गुणा तेन नहीं लिखे है तो टेपास ठीक है जी डिफरेंट प्रोडक्ट पुछे उसने रेपिटिशन नहीं कह रहा है कि बार बार करो तो ठीक हो गया जी तो यह वाली पॉसिबिल्टी ह हो दो खाण गहें ठीक है जी और जे बंदा कवे चार पॉसिबिल्टी गेडिया ने लिखे नहीं को दो लिख सकते हैं तेना गुणा पांच गुणा शानशा एक पॉसिबिल्टी को चर नहीं ना उस तो बाद मैस कड़ा Темसाट हो यूज हो गेजी हाची हो गेजी अगले बीच देखो तो डिपास देड़ा है अगले बीच बाण जेगा तेन साथ ग्यारा ठीक है जीसू तेन पांच साथ नल भी आ गया तेन साथ ग्यारा ठीक है जीसू एवाल यह पसिबिल्टीज बन जानगी यहां देख लिए कोई होरता नहीं बन दियागी नहीं बनेगी ठीक है सब दिफरेंट है उसी देखो तेन कीनी बार आ रहा तीन बार यह तो जेड़ी एदा मतलब है कि एद्धा देवी कुछ छे एद्धा दे बाण के चार एद्धा दे बाण जान के ते उस तो बाद के सेड़ा पड़ूंगा ऊच सारे गठे लेलो तो एको पॉसिबिल्टी आ वा ये बच्चे आरेंग करदें इस स्टक्राइन नहीं करना वन्हें कुछ नहीं किया है तो डेकोल ठेक है उसने कुछ नहीं किया किरेंग करना की रखना है पर अपनु tats है question दी जीड़ी sense है वो अपनों कहरी how many different product हूं तेन गुणा पांज लागे बंदा पांज गुणा तेन थोड़ी लोगा दोनों case चांसर 15 आ जुगा तो यह possibility नहीं हो सकती तो total cases किन्ने बंड के 6 होजेगा पहला सब पहले आले case विच किन्ने case बंड ने थोड़ीको छे दुझे चार ती जे ची सो ग्यारा possible तरीके नाल इना दी product किती जा सकती है कि यह थोड़ीकोल यह सब्सक्राइब कोश्चन है थोड़ीकोल ठीक है जी सो अगला कोश्चन भी बड़ा जबरतस्त पैरलोगराम इस काट भाए two sets of M lines parallel to its sides में लगा थोड़ी यहाँ पैरलोगराम है और यह अधिक पैरलोगराम है कि यह दो नहीं पैरलोगराम इस स्टेटमेंट समझना चे तुसट यह दी स्टेटमेंट समझ गे उस तो बाद इस question कुछ नहीं है और नाल शर्ते है कि तो डिकॉल जो मैं तो नो पहला कराया है गाए पैलल लाइन जाया जमेटरी ओ तो नो ओंदी होगे केंदा पैललोग्राम इस काट बाई टू सेट ओफ पैलल लाइन्स पैलल टू इट्स साइड्स मतलव की होया एंवे एंवे गईया लाइना एंक अटियां ते लास्ट वी चे और एजडियां लाइना नहीं न एम लाइन्स नहीं ठीक है जी दूज्य नंबर ते उपरली साइड भी का टोई है तो डिकॉल तो यह रेड़ वाली है यह में भी पैलल लाइना लाइना नहीं तो डिकॉल यह भी जीडियां है नहीं तो डिकॉल यह एम लाइन्स है ठीक है जी तो पिछे जीडि माड़ी मूटी डिस्टर्बेंस दिया वहा आ जा रही है और अगड़ाई दी मशीन गवाटियां तो चल दिया तो जी आ रही है था इस ता उते फोकस ना करें जो मैं कोईस्टेंच बना रहे हैं उते ते फोकस करो तो ठीक है जी सो एम लाइन ुझs जेडियायाया ४ाइन मेरियाय रैडणाल लाकियाय- मेरियाद जेडियायैं तो टीकेल ओफरों अगार अपा पैरलो ग्राम बनानी होमे, पैरलो ग्राम इस ता Mmm एम लाइन पैरलल टू इस इड़ा है का सैट ओफ एम लाइन पैरलल टू इटसाइड जैसे पैरलो ग्राम इस काट बायर तू सैट ठीक है एक वर मैं स्टेट्मेंट दौपार देन ना है क्योंकि कुछ चोंग कुछ नहीं रिया है कि सेलेक्शन वॉद्स ऑख ए पैरलो ग्रा find the number how many how many parallelograms are found नमिया parallelograms कि निया हो गिया एक parallelogram परनली दो साइड़ां उद्रों सेलेक्ट करनी है उद्रों दो इद्रों देखो यह M से गिया एक कि नारा एक नारा so M पलस टू साइड़ जो गिया जिदे विच्छों सिर्फ तूसी दो साइड़ां सेलेक्ट करनी है ठीक है जी दूसरे पासे तो भी एही होया M पलस दो साइड़ां होगी है तूसी दो सेलेक्ट करनी है अगर जमेटरी ऑफ-लाइन जाले जड़े मैं कुश्चन कराए सी के तो नो वो तुस्य अच्छी तरह कीते हो इने ता मेरा ख्याला कि ए लेक्चर तो नो बड़े बजिया ठागना समझा गया होगा ठीक है जीडी कल्कुलेशन लगए जीब जीए उसनों एज़िटीज चाड़ तो तामी तोड़ा कोई चक करनी का तोड़ा आंसर है जीड़ा वो सही मा ठीक है जी वाकिन एक्स लेक्सिस करते हैं थैंक यू